राइट बायर। दोस्तों एथोराइट बायर क्या होता है, इसका मतलब समझते हैं। दोस्तों एथराइट बायर जो है एक प्रकार का एक्सचेंज ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। इसमें क्या होता है कि यहाँ पर जो विज्ञापन जो दिखाए जाते हैं और लोगों द्वारा जो ख़रीदे जाते हैं, इनमें ये एक संबंध स्थापित करता है। यानी जो विज्ञापन नेटवर्क होते हैं उनके और जो पब्लिशर होते हैं, जो लोग विज्ञापन करवाते हैं, उन पे एक ये संबंध स्थापित करता है और इन दोनों को क्या करता है, जोड़ता है। यह इनकी एक सूची तैयार करता है विज्ञापन की, और जो लोग विज्ञापन करवाते हैं उन उन उनसे ये जोड़ता है। दोस्तों एथराइट एथराइट बायर का जो एक्सेस होता है वो रियल टाइम मार्केट तक पहुंचता है। ये ख़रीदारों का जो है मदद करता है। जैसे विज्ञापन नेटवर्क जो एजेंसी कंपनियां होती हैं वो प्लेटफार्म जो है लाखों विक्रेताओं पर जो है निवेश पर लाभ को अधिकतम करते हैं। एथराइट बायर दोस्तों जो लोग विज्ञापन कराते हैं उनके उनके लाभ को बढ़ाने का काम करता है। यह जो है उन उन लोगों तक उनके एड्स को पहुंचाने का काम करता है जहां उनकी मांग होती है। जैसे कि कोई भी विज्ञापन यदि लगाएगा तो वो यदि जितना निवेश करता है, यदि उसका रिटर्न नहीं आता है तो विज्ञापन क्यों चलाएगा। इसलिए ये नया एथराइट बायर जो है अभी जल्द ही गूगल की तरफ से आया है। इससे दोस्तों आर ओ आई बढ़ता है। आर ओ आई का मतलब दोस्तों होता है रियल ऑन इन्वेस्टमेंट। ये फ्रीक्वेंसी कैप के माध्यम से आर ओ आई को बढ़ाता है। रियल टाइम बिडिंग सिस्टम जो है खरीदारों को मीडिया खर्च और उनके नियंत्रण पर जो है उनका उपयोग करने वालों का सहयोग करता है। जो लोग मीडिया के माध्यम से ऐड को चलाते हैं या फिर उसका जो है सेलिंग करते हैं, उनके लिए ये काफ़ी जो है यूजफुल है और उनका ये उनके लिए ये काफ़ी जो है यूजफुल है और बहुत ही फ़ायदेमंद है। यह मार्केट प्लेस और इन्वेंट्री पुल की जो बिक्री पक्ष है उसकी आपूर्ति प्रदान करता है, यानी कि खरीदारों के मांग के लिए है ये। दोस्तों विज्ञापन नेटवर्क क्या है? विज्ञापन नेटवर्क मतलब वे कंपनियां जो प्रकाशक विज्ञापन को एकत्रित करती हैं और उन स्थानों में विज्ञापन को देने का विकल्प चुनने वाले विक्रेताओं को बेचती हैं जहां उनको ज़रूरत होती है।